हेलो स्टूडेंट्स, आज का topic है वेक्टर्स। तो वेक्टर्स जो है आपका साथ जो है Physics में जो आप नीट के लिए आप पढ़ रहे हैं उसमें आपका बहुत देने वाला है। तो इसे कायदे से पढ़ना है, समझ के पढ़ना है और आगे के चैप्टर्स में वेक्टर्स का बहुत यूज़ है, बहुत ही ईजी है, एक बार सीख जाएंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे, है ना। तो आगे पढ़ते हैं और समझते हैं कि वेक्टर्स हैं क्या। अब देखिए, जो Physics में जो है हम लोग बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल, आप लोग फोर्स के बारे में पढ़ोगे, आप लोग वेलोसिटी के बारे में पढ़ पढ़ेंगे, है ना, आप लोग मास के बारे में पढ़ेंगे, मोमेंटम के बारे में पढ़ेंगे, है ना, इसी तरह करंट के बारे में पढ़ेंगे। हाँ, तो ये सब ये सब बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं। तो इनमें से कुछ क्वांटिटीज़ जैसे मास मान लीजिए, है ना, इसका कुछ साइज़ होगा, यानी कुछ साइज़ या कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू होगी। न्यूमेरिकल वैल्यू का मतलब हो सकता है, मान लीजिए मास को हम फाइव के जी लिख रहे हैं, या फिर मास को हम टेन के जी लिख रहे हैं, किसी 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 चीज़ का मास टेन के जी, तो इस मास को इस न्यूमेरिकल वैल्यू से डिस्क्राइब कर रहे हैं। लेकिन जब आप वेलोसिटी जैसी फिजिकल क्वांटिटी को लेते हैं और इसे डिस्क्राइब करना शुरू करते हैं तो आपको मैग्नीट्यूड के साथ साथ उसका डायरेक्शन भी बताना पड़ता है, है ना। स्पीड और वेलोसिटी में यही फ़र्क है कि स्पीड जो होती है वो एक स्केलर होती है और वेलोसिटी एक Vector होती है, क्योंकि वेलोसिटी के साथ डायरेक्शन जुड़ा हुआ है। 20 metre per second in north direction या फिर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन या साउथ डायरेक्शन या फिर एक्स एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में, जिस एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में जिसे हम आई कैप भी कहते हैं, तो इसे आगे देखेंगे ये है क्या, यूनिट Vector कहते हैं। तो जब भी वेक्टर्स देखते हैं तो वेक्टर्स के साथ उनका मैग्नीट्यूड और साथ में साथ उनका डायरेक्शन भी होता है। तो डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड है तो वो Vector है। हाँ, कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे ऐसे होते हैं जैसे प्रेशर, करंट, टाइम। ये करंट यानी कि यहाँ इलेक्ट्रिक करंट आई की बात कर रहे हैं, तो इनका डायरेक्शन होता है पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी जा रहे होते हैं, करंट हम बनाते हैं ना, पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल बैटरी में करंट बनाते हैं, तो डायरेक्शन तो होता है लेकिन ये Vector नहीं होते। अब ये Vector ये इसलिए नहीं होते क्योंकि ये कुछ लॉज हैं ना Vector के, वो हम आगे पढ़ेंगे, उन लॉज को फॉलो नहीं कर रहे होते। तो यानी Vector यानी कि फिजिकल क्वांटिटीज दो तरह की होती हैं, जिसमें जो है एक जो होती है वो Vector होती है, एक स्केलर होती है, और एक ऐसी भी कुछ ऐसी भी होती है जो Vector नहीं होती ना ही स्केलर होती है, स्केलर होती है, Vector नहीं होती है। तो ये जो Vector होती है ना, तो उसमें मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन होना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि वेलोसिटी हुआ आपका, वैसे आपका फोर्स हुआ, फोर्स हमेशा जो है डायरेक्शन के साथ होता है, है ना। तो इस तरह की इस तरह की क्वांटिटीज़ को हम वेक्टर्स कहते हैं, जिनका जिनका डायरेक्शन भी हमको डिफाइन करना होता है। तो मैं ये जो है ना Physics Physics जो है इसको हम मैथ की लैंग्वेज में पढ़ते हैं, और Vector उस मैथ की लैंग्वेज का हिस्सा है। इसमें ऐसी क्वांटिटीज़ को डिफाइन किया जाता है जिनका डायरेक्शन भी हो, ठीक है। तो मास को तो हम ऐसे ही लिख दिए फाइव के जी, लेकिन वेलोसिटी को कैसे डिफाइन करें, डायरेक्शन को कैसे बताएं, उसे हम Vector के थ्रू बताते हैं, Vector नोटेशंस के थ्रू बताते हैं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि वेक्टर्स को हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो एक तो ये तरीका है Vector रिप्रेजेंटेशन का कि आप कोई भी वैल्यू, कोई भी न, कोई भी अल्फ़ाबेट लिखिए, उसके ऊपर एक छोटा सा एरो बना दीजिए। जब एरो बना रहे हैं तो इसका मतलब ये ये Vector है, यानी कि ये क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड भी है और इसके पास डायरेक्शन भी है। तो अगर आप कोई भी क्वांटिटी कोई भी क्वांटिटी देखें जिसके ऊपर छोटा सा एरो बना हुआ है तो समझ लीजिए कि वो एक Vector है। और इस Vector की जो साइज है, ये इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू जो है, इसका मैग्नीट्यूड है, उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। या तो ये ए मॉड कहते हैं, ऐसे ऐसे लिख सकते हैं, या फिर सिर्फ ऐसे लिख दिया, दिया जाता है। और अब रही बात रेक्टेंगुलर रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम, पता है आप लोग सभी लोग जानते हो उसको। रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम होता क्या है, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जो बना के हम करते हैं ना, इसी कोऑर्डिनेट सिस्टम को रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम कहते हैं। इसका जो स्टैंडर्ड नाम है वो रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है। अब इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में अगर हम कोई Vector रिप्रेजेंट करना चाहें तो उसे एक लाइन और एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इस एरो की जो लेंथ होती है वो इसके मैग्नीट्यूड के बराबर होती है, किसके, Vector के। और इसका एरो जो होता है उस Vector के डायरेक्शन की तरफ पॉइंट करता होता है, हाँ, तो यानी कि इसका डायरेक्शन इधर कहीं होगा। अगर मान लीजिए ये एक्स और वाई एक्सिस है, ये वाई और एक्स एक्सिस बनाया आपने और एक Vector ऐसे बनाया, तो ये Vector की जो साइज है, मैग्नीट्यूड है, वो ये होना चाहिए, हाँ, और इसका डायरेक्शन एक्स एक्सिस की तरफ है, आपको दिखाई दे रहा है। तो सिंपल है, कोई Vector, कोई कोई अल्फाबेट उसके ऊपर एरो हो तो यानी वो Vector है, उसका मॉडुलस, उसका मैग्नीट्यूड इस तरह से ए मॉड लिख के या सीधे इस तरह लिख के आप जो है रिप्रेजेंट किया जाता है। और उसको जब हम एक्स वाई जेड एक्सिस में बनाते हैं तो उसकी लेंथ जो होती है उसकी मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करती है, और उसका एरो जो का डायरेक्शन होता है वो उस Vector के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, Vector किस तरफ पॉइंट कर रहा है, किस डायरेक्शन में।
अच्छा, अब कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो हम Vector के साथ कर सकते हैं। आ, जैसे कि Vector के, Vector की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे scaling of a Vector। Scaling का मतलब किसी स्केलर से आप उसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं। मान लीजिए 5 एक कोई स्केलर वैल्यू है या कोई कांस्टेंट वैल्यू है, उससे मैं Vector ए मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो क्या होने वाला है। अब देखिए Vector ए को मैं ऐसे बना सकता हूँ। अब Vector ए का मान लीजिए मैग्नीट्यूड जो था ये कुछ ए था, उसमें मैंने 5 मल्टीप्लाई किया तो ये बढ़ के 5 टाइम्स हो गया, this will become 5a, और इससे ये स्ट्रेच हो गया Vector पूरा। तो ए Vector को 5a किया मैंने तो वो स्ट्रेच हो गया, उसका मैग्नीट्यूड बढ़ गया। इसको स्केलिंग ऑफ Vector भी कहते हैं। किसी, किसी स्केलर से आप मल्टीप्लाई कर रहे हो Vector को तो उसकी साइज देखिए बढ़ गई है। अच्छा, दूसरा काम क्या कर, करते हैं Vector के साथ, कुछ ये ऑपरेशन है Vector के साथ हम करते हैं। एक तो स्केलिंग या फिर उसके बाद हो गया डिस्प्लेसमेंट पैरेलल टू इटसेल्फ। तो अब मान लीजिए ये एक Vector है ए और मैंने इसे डिस्प्लेस कर दिया इसके पैरेलल में, ये, और यहां से इसे मिटा दिया, ओके। तो, तो अब ये यहां था पहले और उसे हमने यहां बना दिया। पैरेलल टू इटसेल्फ है, यानी कि ये जिस एंगल में, जिस डायरेक्शन में ये पॉइंट कर रहा था उसी डायरेक्शन में ये भी पॉइंट कर रहा है। जितनी साइज उसकी थी यहाँ पे पहले उतनी ही साइज इसकी भी है, तो ये Vector चेंज नहीं होता। यानी कि हम किसी Vector को डिस्प्लेस कर सकते हैं उसके पैरेलल, तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, नहीं उसका डायरेक्शन चेंज होगा, नहीं उसकी वैल्यू चेंज होगी। मगर आ, आ, अगर आप Vector को रोटेट कर दें, मान लीजिए ये Vector था, उसे मैंने रोटेट करके यहाँ कर दिया, तो ये डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा था वो चेंज हो गया, तो इसकी वजह से ये Vector जो है चेंज हो गया। तो यानी कि अगर आप स्केल करेंगे और पैरेलल टू इटसेल्फ डिस्प्लेस करेंगे तो Vector चेंज नहीं होता, लेकिन अगर आप उसे रोटेट कर देंगे तो वो चेंज हो जाएगा। मान लीजिए आप डिस्प्लेस कर रहे हैं, अगर ये Vector यहाँ था इसको यहाँ ले गए, लेकिन थोड़ा सा डायरेक्शन आपने थोड़ा चेंज कर दिया, so this is not same as this one, नहीं ये बराबर नहीं है। सेम एंगल में अगर पॉइंट करता होगा, पैरेलल रहेगा उसके, तो वो सेम Vector होगा। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको सीखनी है यहाँ पे वो है रिजॉल्विंग वेक्टर्स इन कंपोनेंट्स। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्टाइल मोशन में भी आपके काम आने वाला है और काइनेमेटिक्स में भी काम आने वाला है। तो रिजॉल्विंग ऑफ Vector है क्या भाई? तो मान लीजिए ये एक्स और वाई डायरेक्शन में हमने एक Vector बनाया।
ओके, इस Vector का जो है, इसको ऐसे बनाते हैं, टच नहीं करते इसको, ऐसे बनाते हैं। ये Vector एक्स एक्सिस से कुछ एंगल थीटा बना रहा होगा। ओके, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा उसको मैं ए एक्स से रिप्रेजेंट करूंगा और इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा उसको मैं ए वाई से रिप्रेजेंट करूंगा। और ए एक्स अगर इस वेक-, ये Vector ए था और इसका, इसका जो है इसकी साइज जो इसका मॉडुलस जो था उसको मैं ए से लिख रहा था। ओके, तो ये जो पार्ट होगा ए एक्स जो होगा वो ए कॉस थीटा के बराबर हो जाएगा और ए वाई जो होगा वर्टिकल कंपोनेंट इसे मैं ए साइन थीटा के बराबर लिख, लिखता हूँ। तो देखिए याद इस तरह रख सकते हैं कि जिस साइज, जिस साइड में थीटा जुड़ा हुआ है वो कॉस होगी, तो ये ए कॉस थीटा है और ये वर्टिकल कंपोनेंट जो है इसका ए, ए साइन थीटा है और ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जिस साइड जो है थीटा जुड़ा हुआ है वो कॉस होगा और ये ए वाई जो है ए साइन थीटा लिखा जाता है, ए कॉस थीटा, ये उसका मैग्नीट्यूड है ए एक्स और ए वाई का। ओके, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए कि, कि अगर जो है उसका हॉरिजॉन्टल, जहां मैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करूं तो आप समझ जाइएगा कि कॉस थीटा से मल्टीप्लिकेशन है, और अगर वर्टिकल कंपोनेंट की बात है तो इसका मतलब साइन थीटा से मल्टीप्लिकेशन है। ओके, अगर मान लीजिए मैं ए एक्स को स्क्वायर करके ए वाई को भी स्क्वायर करके ऐड कर दूं और उसको अंडर रूट कर दूं मान लीजिए, तो ये हो जाएगा A square cos square theta plus A square sine square theta और अंडर रूट इसे कर दूं तो ये अंदर ब्रैकेट में बचेगा A square cos square theta plus sine square theta जो वन होता है। ये हम लोग ट्रिग्नोमेट्री में पढ़े थे कि sine square theta plus cos square theta is equals to one. अब यहाँ पे अगर ए स्क्वायर कॉमन ले लें तो बचता है sine square cos square theta plus sine square theta, और ये अंडर रूट में होगा तो ये बचेगा ए। तो ये वाला रिलेशन वहीं से आया है। ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट को स्क्वायर करके अंडर रूट कर रहा हूं तो वापस से उसका जो है उसका, उसका मैग्नीट्यूड पता चल जा रहा है उस Vector का। और दूसरा अगर मान लीजिए A Y by A Y by A Y by A X कर रहा हूँ तो ये A sine theta upon A cos theta हो जाएगा, ए कट जाएगा, sine theta upon cos theta tan theta हो जाएगा। तो जो tan ऑफ थीटा जो होगा ए वाई और ए एक्स के रेशियो के बराबर होगा। तो अगर आपको क्वेश्चन में ए वाई और ए एक्स पता है तो वो Vector एक्स एक्सिस से कितना एंगल बना रहा होगा वो आप निकाल सकते हैं।
अगर आपको उसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट पता है तो उस Vector का मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हैं। हाँ, तो इस फॉर्मूले को पढ़ने का यही मकसद है और भी बहुत काम आने वाला है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट। अभी तो शुरुआत हुई है। अब एक एग्जाम्पल देख लीजिए जल्दी से। एक Vector है जो 45 डिग्री का एंगल बना रहा है हॉरिजॉन्टल से, यानी वो Vector कुछ 45 डिग्री बना रहा होगा हॉरिजॉन्टल से, मान लीजिए ए है। Okay, its horizontal component is 20 root two, यानी हमें मालूम है ए एक्स जो है वो 20 रूट टू है। Find the magnitude of vector and its vertical component. अच्छा, अगर ए एक्स इतना है तो ए एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, ए कॉस थीटा है ना, और थीटा जो है 45 डिग्री है, तो 20 रूट टू को मैं लिख सकता हूँ ए कॉस 45, कॉस फोर्टी, ए कॉस 45 को मैं लिख सकता हूँ वन बाई रूट टू, और इसे लिख सकता हूँ ट्वेंटी रूट टू। तो ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, twenty into root two into root two, root two root two two हो जाएगा और दिस विल बिकम 40। तो यानी उस Vector का मैग्नीट्यूड 40 है। और अगर क्वेश्चन में आगे पूछ रहा है कि उस Vector का जो है वर्टिकल कंपोनेंट बताइए, तो आपको Vector, Vector तो ये पता चल गया कि ए की वैल्यू जो है 40 है, तो उसके वर्टिकल कंपोनेंट को ए एक्स को आप क्या लिखते हैं, ए एक्स लिखते हैं ए साइन थीटा। ए जो है 40 है, साइन 45, तो साइन 45 इज ट्वेंटी रूट इज वन बाई रूट टू, तो 40 को आप ये सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका ट्वेंटी रूट टू। हाँ, तो twenty root two vertical component, twenty root two horizontal component, vertical component है ये ए वाई है। देखिए ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये वर्टिकल कंपोनेंट। आइए इसको, इसको स्क्वायर करके ऐड कर दिया जाए और अंडर रूट कर दिया जाए, तो twenty root two whole square plus twenty root two whole square under root. तो क्या आना चाहिए, क्या आना चाहिए, ये हो जाएगा ट्वेंटी स्क्वायर इंटू टू, ये हो जाएगा ट्वेंटी स्क्वायर इंटू टू और ये अंडर रूट में रहेगा। Okay, so this will become 400 into two plus 400 into two, this is 800, this is 800, 1600 under root. So this will give you 40। तो 40 जो है यहाँ मैग्नीट्यूड देखिए आया था, फॉर्मूला एक बार चेक हो गया। सो, देखा कितना इजी है। और फिर उसके बाद जो है अगला टॉपिक जो इंपॉर्टेंस रखता है, रेजोल्यूशन ऑफ Vector के बाद जो इंपॉर्टेंस रखता है, जो बताना चाहिए मेरे हिसाब से, वो यूनिट वेक्टर्स हैं। अब यूनिट Vector क्या है? यूनिट Vector नाम में ही सब कुछ है, यूनिट है यानी कि उसका मैग्नीट्यूड जो है ना, मैग्नीट्यूड जो है उसका जो है होगा, उसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो 1 होगा, क्योंकि वो जो है यूनिट Vector है। हाँ, उसका डायरेक्शन जरूर होगा, वो डायरेक्शन क्या होगा वो हम देखेंगे एग्जाम्पल्स में और समझेंगे आगे कि इसे कैसे रिप्रेजेंट किया जा रहा है यूनिट वेक्टर्स को। तो मान लीजिए एक Vector है, अच्छा अच्छा पहले मान लीजिए कि एक Vector है ए, उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं A X I plus A Y J plus A Z K. Okay, तो ए जो है वो Vector है, ए एक्स उसका जो है ये ए Vector है, उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो है ए एक्स है, वर्टिकल कंपोनेंट उसका ए वाई है, और एक और कंपोनेंट होगा वो जेड डायरेक्शन में होगा। अच्छा चलिए मैं आपको ये चीज़ मैंने शायद डिस्कस नहीं करी थी कि वहाँ पे हर Vector के थ्री, थ्री कंपोनेंट्स हो सकते हैं। अगर Vector इस प्लेन में है, ये एक्स वाई प्लेन में है, तब तो उसका जेड कंपोनेंट कुछ नहीं होगा, लेकिन ये एक्स वाई प्लेन में अगर नहीं है, यानी कि कुछ से कुछ जो है ये जेड एक्सिस की तरफ भी झुकाव रखता है, तो उसका जेड, जेड कंपोनेंट भी होने वाला है। तो वो जो जेड कंपोनेंट है उसको ए जेड से यहाँ लिखा गया है। तो अगर मान लीजिए उसमें दो ही है कंपोनेंट, ए वाई और ए एक्स, अगर उसमें दो ही कंपोनेंट है ए वाई और ए एक्स, तो उसको एक बार समझ लेते हैं, और ये एंगल थीटा समथिंग बना रहा है, तो ए एक्स जो है वो एक्स डायरेक्शन में है, ये बताने के लिए हम एक यूनिट Vector आई का इस्तेमाल करते हैं। यूनिट Vector आई जो होता है इसका मैग्नीट्यूड होता है 1 और इसका डायरेक्शन होता है एक्स एक्सिस की तरफ। उसी तरह यूनिट Vector जे जो है ये इसका मैग्नीट्यूड होता है 1 और इसका डायरेक्शन होता है पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ। और यूनिट Vector जो के होता है इसका जो मैग्नीट्यूड भी 1 ही होता है और इसका डायरेक्शन होता है पॉजिटिव जेड एक्सिस की तरफ, जी एक्सिस भी कहते हैं कुछ लोग इसको। तो आई जे के असल में डायरेक्शन है एक्स, वाई और जेड की तरफ। तो ए एक्स, ए वाई और ए जेड उसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट होगा, और ए, ए जेड जो है जेड एक्सिस पे उसका जो कंपोनेंट बन रहा होगा वो होगा, और आई जे के यूनिट वेक्टर्स हैं in the direction of X Y Z, जिनका, जिनकी, जिनका मैग्नीट्यूड वन है। अब ये एक फॉर्मूला है यूनिट वेक्टर्स पे बहुत पढ़ाया जाता है। मान लीजिए इसमें ए, ए, ए जो है कोई Vector है, उसको आप कैसे लिख सकते हैं, उसके मैग्नीट्यूड को लिखेंगे और उसके बाद जो है उसके यूनिट Vector को मल्टीप्लाई करेंगे। ये यूनिट Vector इसकी मैग्नीट्यूड इसका वन होगा और इसका डायरेक्शन जो होगा वो ए के डायरेक्शन को बता रहा होगा। तो देखिए अगर उसका मैग्नीट्यूड कुछ है, हाँ, और उसके साथ यूनिट Vector मल्टीप्लाइड है, तो मैग्नीट्यूड वन होने की वजह से इसके मैग्नीट्यूड पे कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन ये जो ए कैप है ना, ये उसके डायरेक्शन को बता रहा होगा। तो इस फॉर्मूले से जो है अगर निकालें आप तो ए कैप जो होगा वो vector A upon mod of vector A होगा, है कि नहीं। तो देखिए ए Vector, किसी Vector को डिफाइन करते हैं उसकी साइज से, जिसे आप मैग्नीट्यूड भी कहते हैं, और प्लस उसके डायरेक्शन से। तो ए कैप उसके डायरेक्शन को बता रहा होगा और ए कैप का मैग्नीट्यूड वन होता है तो इस Vector के मैग्नीट्यूड पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो ए कैप कभी कभी इसे एन कैप से भी लिखते हैं, तो vector A upon mod of vector A होता है। तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इससे याद रखना है यूनिट वेक्टर्स का। तो यूनिट Vector कुछ नहीं है, उनका मैग्नीट्यूड वन है और उनका डायरेक्शन जो है कुछ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होगा। तो बहुत घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ईजी चीज़ है ये। अब एक एग्जांपल करके आपको दिखाता हूँ उस फॉर्मूले का इस्तेमाल कि अगर Vector ए जो है three I plus four J है और कह रहा है unit direction, unit vector in the direction of A निकालना है, तो अब देखिए Vector ए को मैं लिख सकता हूँ mod of vector A into A cap. A cap जो होगा वो unit vector in the direction of A होगा, वो ए का डायरेक्शन बता रहा है और वो यूनिट Vector है। तो ए कैप को मैं क्या लिख सकता हूँ, vector A divide by mod of vector A. अच्छा, मॉड अगर निकालना है तो आप क्या करते हैं, किसी Vector का मॉड निकालना है तो उसका ए एक्स कंपोनेंट को स्क्वायर करते हैं और ए वाई कंपोनेंट को स्क्वायर करते हैं। तो एक काम करिए, उसका ए एक्स कंपोनेंट कितना है, नाइन है, ए वाई कंपोनेंट कितना है, सोलह है, स्क्वायर नाइन, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सोलह हो जाएगा और ये हो जाएगा under root twenty five, that will be five. तो इसे मैं लिख सकता हूँ three I plus four J divided by five, या फिर लिख सकता हूँ three I by five plus four J by five. क्या आप ही लगा लेता हूँ जो स्टैंडर्ड तरीका है बताने का। तो यूनिट Vector निकालना इतना ही आसान है। तो अच्छा, ये जो फॉर्म आप देख रहे हैं ना, ये ये फॉर्म, इसका एक और एग्जाम्पल हम अगले वीडियो में देखेंगे। आप देखिए एडिंग ऑफ वेक्टर्स अगला टॉपिक है ये, एडिंग ऑफ वेक्टर्स। अब एडिंग ऑफ वेक्टर्स का मतलब क्या हुआ कि अक्सर ही आप Physics में जो है आपके पास एक से ज़्यादा वेक्टर्स हो सकते हैं। तो एक से ज़्यादा Vector, एक Vector मान लीजिए इस डायरेक्शन में है, एक Vector इस डायरेक्शन में है, और आपसे कहा जा रहा है भाई इसको ऐड करो। एक Vector इस डायरेक्शन में है, एक Vector इस डायरेक्शन में है, कहा जा रहा है इसको ऐड करो। तो इसको सॉल्व करने का जो ग्राफिकल तरीका है ना, इस तरह से ज्योमेट्रिकल तरीका, वो ट्रायंगल लॉ से हम समझते हैं और पढ़ते हैं। तो triangle law of vector addition का जो तरीका है वो ये है कि Vector, एक Vector को आप बनाइए और उस Vector से जो दूसरे Vector को जोड़ना है, मान लीजिए इस Vector को जोड़ना है, हाँ, तो एक काम करिए, इसे उठाइए और इसके हेड के पास लाके इसकी टेल को रखिए। ये इसका हेड है, देखिए ये कोई Vector है, ये इसकी टेल है और ये इसका हेड है, एरो। तो इसके, इसके हेड के पास इसकी टेल को रखिए, ओके। और उसके बाद क्या करना है, इसको जो है इसके टेल से इसके हेड को जोड़ देना है। तभी ये अगर Vector A है, ये Vector B है, तो ये फॉर्म में अगर आपने बनाया तो ये Vector A plus Vector B होगा, तो ये उसका रिजल्टेंट होगा Vector A plus B। इसको कभी-कभी हम रिजल्टेंट से भी डिनोट करते हैं या कहते हैं, बताते हैं कि Vector A plus B ऐसे होगा। तो ज़रूरी है कि इस फॉर्म में हो, एक के हेड से दूसरे की टेल जुड़ी हुई हो, तभी जो है करेक्ट ए प्लस बी आप कह सकते हैं। इसी को जो कि ये ट्रायंगल बन रहा है तो इसी को ट्रायंगल लॉ कहते हैं, ओके। अगर मान लीजिए एक Vector से दूसरा Vector जुड़ा हुआ है, उस Vector से कोई एक और Vector जुड़ा हुआ है, तो इन तीनों का रिजल्टेंट जो होगा सम यहाँ पे होगा। अगर ये Vector A है, बी है, सी है, so this will be A plus B plus C something, तो ये यहाँ पे पॉलीगन बन जाए। लेकिन जो बेसिक है, बेसिस है इसका, ये आ, ये क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा यहाँ पे कुछ। तो ये जो इसका बेसिस है वो उसका जो है ये ट्रायंगल लॉ ही है, तो इसको ट्रायंगल लॉ कहते हैं, triangle law of vector addition. इसके बाद जो अब ये इस तरीके से तो आप उसका Vector फॉर्म में एडिशन बता सकते हैं कि हाँ Vector A है, Vector B है, उसको ऐड कर दिया मैंने तो ये Vector बन गया। अब उसका मैग्नीट्यूड आप कैसे बताएंगे, तो उसके मैग्नीट्यूड के लिए पैरेललोग्राम लॉ है। तो ये लॉ बहुत ही आसान है। अब देखिए मैं इसको समझाऊंगा तो आपको बिल्कुल ही समझ में आ जाने वाला है। ये पहले भी कुछ लोग अगर आप अगर आप पढ़ चुके हैं तो इसे ध्यान से देखिएगा। ये मान लीजिए Vector A है और ये है आपका Vector B, और मैं कह रहा हूँ कि इसको ऐड करो, तो क्या करता हूँ, इसको यहाँ से उठाता हूँ और यहाँ पे ला के रखता हूँ इसके पैरेलल। अब मैंने इसके पैरेलल ला के इसे रख दिया तो ये इसकी वैल्यू तो चेंज नहीं होने वाली है, ये वही Vector है। अब देखिए इसके हेड से इसकी टेल जोड़ दी मैंने, तो ये जो Vector होगा यहाँ पर, ये इसका रिजल्टेंट होगा।
ओके, अब जो बी है वो यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे, और यहाँ पे अच्छा इस, इस पार्ट में एक चीज और पता होगी कि इन दोनों Vector के बीच का एंगल थीटा है, तो यहाँ पे भी जो है ये एंगल थीटा ही होगा। तो ये वाला पार्ट इसका कंपोनेंट, हाँ अच्छा एक चीज नोट में आप लोगों को बता दूं जो छूट रहा था कि कंपोनेंट को कभी-कभी हम प्रोजेक्शन भी कहते हैं, किसी Vector का प्रोजेक्शन। अब प्रोजेक्शन से मतलब है कि अगर ये Vector है, मान लीजिए ऊपर से आपने अगर लाइट जलाई तो इसकी जो शैडो पड़ रही होगी ना वो यहाँ पड़ रही होगी, देखिए उसकी लेंथ ये होगी। हाँ, तो ये जो है वर्टिकल कंपोनेंट है, इसे कभी-कभी प्रोजेक्शन भी कहते हैं, तो इस तरह भी आप इसे समझ सकते हैं। तो ये वाला जो इसका प्रोजेक्शन है या फिर ये वाला कंपोनेंट है, इसे मैं बी कॉस थीटा लिख सकता हूँ, है ना। इसका मैग्नीट्यूड मैं ए लिख सकता हूँ, इसका मैग्नीट्यूड बी कॉस थीटा लिख सकता हूँ, और इसका मैग्नीट्यूड मैं बी साइन थीटा लिख सकता हूँ। ओके, तो अब देखिए ये 90 डिग्री है, तो ये, ये और ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब राइट एंगल ट्रायंगल में ये जो होगा, ये वाला पार्ट ये हाइपोटेन्यूज है, ये जो है परपेंडिकुलर है, और ये जो है पूरा बेस है, है ना। इसको अलग से मैं बनाऊं तो ये ऐसे ऐसे कुछ बन, बन गया है। ये वाला part A plus B cos theta है, ये वाला पार्ट बी साइन थीटा है, और ये वाला पार्ट जो है हाइपोटेन्यूज है जो कि आर है। तो आर का जो मैग्नीट्यूड होने वाला है वो होने वाला है आर स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिए, A plus B sine cos theta whole square plus A plus B cos theta whole square plus B sine theta whole square. इसको लगाया आपने तो आर जो है अंडर रूट में लिख सकते हैं A square plus B square cos square theta plus two A B cos theta और plus B square sine square theta. तो अब देखिए जो ये अंडर रूट में ये सब वैल्यू आ रही है, इसमें बी स्क्वायर और बी स्क्वायर इन दोनों टर्म में मैं कॉमन ले सकता हूँ। तो मैं लिख सकता हूँ A square plus B square cos square theta plus sine square theta one होता है, तो यहाँ पे ये वन हो जाएगा और plus two A B cos theta. तो यही जो है, तो यही जो है पैरेललोग्राम लॉ है। तो पैरेललोग्राम लॉ जो है, हम लॉ जो है वो बताता है कि जो आपका मॉड है रिजल्टेंट का यानी ए प्लस बी का, वो है A square plus B square, A का मॉड स्क्वायर प्लस बी का mod square plus two A B cos theta, यानी ए और बी के बीच का एंगल थीटा।
अच्छा, इसके अलावा जो है, इसके अलावा जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है इसमें वो है कि ये जो रिजल्टेंट है वो ए से कितना एंगल बना रहा होगा, है ना। तो ये सॉल्व करते वक्त कंपोनेंट बना के ये सॉल्व करते वक्त हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जो आपका Vector, जो आप रिजल्टेंट निकाल रहे हैं उसका एंगल किस किस Vector के साथ निकाल रहे हैं, बी के साथ निकाल रहे हैं, ए के साथ निकाल रहे हैं। यहाँ पे इस एग्जाम्पल पे हम इसे ए के साथ मानते हैं, तो ये जो होना चाहिए ये अल्फा टेन अल्फा, अगर इसे टेन अल्फा लिखें तो मैं इसे लिख सकता हूँ ये अल्फा है वो B sine theta upon A plus B cos theta. तो चाहें अगर आप तो इस इस फॉर्मूले को याद कर सकते हैं, इन दोनों को, ये वाला फॉर्मूला और ये वाला फॉर्मूला, यानी कि ये वाला फॉर्मूला याद कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इतने सवाल लगाने वाले हैं हम लोग कि ये तो याद ही हो जाएगा सवाल लगाते लगाते। हाँ। और यही जो है पैरेललोग्राम लॉ है, कहीं अगर आगे हम लोग बहुत सारा इसका यूज़ देखेंगे। तो इस लेक्चर में इतना ही, आगे के लेक्चर में कुछ एग्जाम्पल्स लगाएंगे और एडिशन के, और उसके साथ साथ हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट भी देखें, देखेंगे, और उसके साथ ही Vector मतलब जो हमें चाहिए Vector का बेसिक वो कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टे ट्यून, अगले लेक्चर में बाकी चीज़ें कंप्लीट करते हैं। Thank you very much.